Good Morning Student Welcome to our 2D classes of Divine Public School Students, आज हम English की क्लास अटेंड करेंगे एद English की क्लास में आज हमारा टोपिक है, Sound of the Alphabet हम daily वही कर रहे हैं और आज भी हम वही करेंगे बस हमारे कुछ sounds और बच्चे हैं जो मैं आपको लर्न करा देंगे, फिर इसका again एक बार हम सारा repeat करेंगे revision करेंगे ठीक है तो आज हम कौन सा sound पढ़ने वाले W और X का सबसे पहले तो हम देखते हैं कि हमने last class में कौन सा किया था last class में किया था हमने U का sound और V का sound U का sound होता है A और V का sound होता है U for umbrella V for when U for umbrella के spelling अभी तर लर्ण नहीं होगी है नाए स्टुडेंट यू एम बी आर की डबल ल ए अंब्रेला V for when वेन की तो अभी तक सब बच्चों को लर्णने हो गई होगी वी ए ए एन वेन सो स्टुडेंट्स आपने मैम की यह वाली वीडियो वाच किये इसमें मैम ने आपको यह sound पढ़ाया है और यह आपको अपनी notebook में write down भी करने है अपने किया है इन्हे write down सारे sound को V और V वाले sound को write down करना है फिर उसके बाद आपको W और X वाले sound write down करने और learn करने चीक है डब्ली का sound होता है वां X का sound होता है कस अब वहां कैसे होता है इसका sound देखो W4 क्या होता है watch डबली 4 क्या होता है watch तो वहां आ रहा ना W4 वाच तो W4 वाच डबली ए टी सी एच वाच डबली एकक्स का सांड क्या है कम एक्स का सांड क्या है कश का से दिखू एक्स कस आरों एक RS पॉर एक्स ले कका सारवार क्स निकल रहाए देखो आप एक्स 2 मार कर ना पीछे कश कर स्क्राइब वोल्के देख़िया आपको भी बता चलेगा एक्स सी केना चनल आपको एक्सपर एक्स-स ठरह की स्पंड तूoka ये सांड्र ने आभिम आपको कर लेते हैं एक बार कि अभी तक हमने कितने साउंड पढ़ लिये हैं और वह आपको लर्ण हुए है या नहीं है हम यहां से सारे साउंड लर्ण करेंगे एक आउंड ए-f or apple ए-double-P-I-l-e Apple B का साउंद बर B for ball B, A, double L, ball C का साउंद का C for cat C, A, T, cat D, D का साउंद बर D for dog D, O, G, dog E, E का साउंद A, E for ape E, double G, L F, F का साउंद F, F for fish F, I, S, H, fish G, G का साउंद G, G for grabs G, R, A P, E, S, grabs H, H का साउंद है H का साउंद है H for hen H, E, N, hen I, I का साउंद है I for ice I, C, E, ice J, J का साउंद है J for jump J, U, G, jump K, K का साउंद का K for kite K, I, T, E, kite L, L का साउंद है L for lion L, I, O, N, lion M, M का साउंद है M for mango M, A, N, G, O, mango N, N का साउंद है N for nest N, E, S, T, nest O, O का साउंद है O, O for orange O, R, A O, R, A, two-part में डिवाट करके लाण O, R, A, N, G, E, orange P, P का साउंद है P for parrot P, A, R, R, O, T Parrot Q, Q का साउंद है Q for queen Q, U, double E, N Queen Q for queen Q, U, double E, N Queen R, R, R का साउंद है R for rose R, O, S, E, rose R, O, S, E, rose S, S का साउंद है S for sun S, U, N, sun T, T का साउंद है T for tiger T, I, G, E, R, tiger U, U का साउंद है U for umbrella U, M, B, R, E, double L, A Umbrella V का साउंद है V for when V, N, when W, W का साउंद है W, W का साउंद क्या है W, W for watch W, A, T, C, H W, A, T, C, H Two parts में divide करके learn करना है W, A, T, C, H W, A, T फिर X X का साउंद है QS X का साउंद क्या है QS X X for X X R, A, Y आपको आगे X बनाना है Capital फिर बनाना है R, A, Y मैं मैं आपको बताया है न, students कि हम Capital Spelling का First letter Capital होता है And हम यहां आगे Small letter बना रहे हैं आपको पता है न, हम आगे Small letters बना रहे हैं So, अब हम start W W का sound देवा W for watch W A, T C, H W for watch देखा मैं मैं आपको किसे हैं Hand चलाया चलो मैं आप धीरे धीरे से बताएंगे चीके W फिर यहां से टच करके A फिर यहां से टच करके T फिर यहां से टच करके C H चीके यहां पर sleeping line बना दीजिए तो W, A, T, C, H watch फिर हमें क्या करना है यह बना लिया अब हम यहां पर X का बनाएंगे तो हम यहां बनाएंगे Small letter का X फिर देश फिर हम बनाएंगे कस फिर देश लगाएंगे फिर बनाएंगे X for X-ray X R, A, Y X-ray ओके फिर हम यहां बनाएंगे Small letter का W फिर यहां पर फिर देश watch फिर हम यहां बनाएंगे X X का sound है कस और X-ray बनाएंगे X for X-ray होता है था X-ray की spelling बनाएंगे X R, A, Y X-ray ओके स्टुनेंट फिर हम नीचे बनाएंगे यहां पर W फिर वाँ W का sound क्या है यह वा W for watch W A T C X student देखो मैं पने pencil बाद में उठेगी ना पूरी spelling होने के बाद उसके बाद हम यहां sleeping line बनादेंगे ठीके यह हो गया W for watch अब यहां पर हम बनाएंगे X X का sound ray का X for X-ray X Ray R, A, Y X-ray ओकी तो यह हमारा आज का homework है यह आपको complete करना है spelling को मिला मिला के ही write down करना है student, अब आप big class में आ गए है high class में आ गए तो आपको इस तरह से ही करना हो गए ओके आपको यहां पर तो small letter लिखने है लेकिन spelling का first letter always capital होता है आप कोई सी spelling बनाओ चाहिए आप 1 से 10 तक जो spelling होते ही वो बनाते ना उसका first letter भी हमने capital ही बनाया था high students को capital ही बनाना है और आपको इस तरह से यह home work complete करना है सारा home work complete कर लेना है और आपको कोई भी problem आए तो आप Saturday की दिन में से आकर solve करवा सकते हैं की सो स्टुडेंट अब ये बच्छा आपको सारे sound बोल कर बताएगा की कैसे सुनाने फिर आप भी मैंम को ऐसे सुनाएगा छीके sound and spelling बोल्च लेट स स्टार्ट A का साउंड ए A double P L E apple B का साउंड बोल B A double L ball C का साउंड का C for cat C aty cat D का साउंड D for dog D orgy dog E का साउंड A E for egg E double G egg F, F का साउंड है F for fish F, I, S, H fish G का साउंड गर G for graph G, R, A, P, E, S graph H, H का साउंड है H for hand H, E, N, hand I का साउंड है E, I for ice I, C, E, ice J, J का साउंड गर J for jug J, U, G, Jug K, K का साउंड कर K for kite K, I, T, E, kite L, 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 K M, M का साउंद म, N for mango, M, A, N, G, O, mango N, N का साउंद, N for nest, N, E, S, T, nest O, O का साउंद, O, O for orange, O, R, A, N, G, E O, R, A, N, G, E, O, R, A, O, P P, P का साउंद, P for parrot, P, A, R, O, T, parrot Q, Q का साउंद, Q for queen, Q, U, W, L, queen R, R का साउंद, R for rose, R, O, S, E, rose S, S का साउंद, S for sun, S, U, N, sun T, T, T का साउंद, T for tiger, T, I, G, E, R, tiger U, U का साउंद, A, U for umbrella, U, M, B, R, E, U, M, B, R, E, A, double N, A, umbrella, V, V का साउंद, A, V for rain, V, A, N, rain W, W का साउंद, W, W for watch, W, A, T, C, H, watch X, X का साउंद, का साउंद, X for x-ray X का साउंद, का साउंद, X for x-ray, X, R, A, Y, x-ray Well done, बहुत अच्छा, देखा, student कितने अच्छे से सुनाया है, उसी तरह से आपको भी सुनाना है, Okay, फिर मैम, मैम अगर happy होगी न, आपके साउंद और spelling सुनकर, फिर आपको बहुत सारी toffees भी मिलेगी, Okay, so आपको इस तरह से बोलना है, और यह, आज मैम आपने जो बताया है, जैसे बताया है, वैसे homework complete करना है, अपने notebook में, Okay, thank you, have a nice day